अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में आपको देंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं। इसके साथ अगर आप सऊदी अरब से अपने देश का सफ़र करने वाले हो तो ये वीडियो आप ज़रूर देखना, क्योंकि इमरजेंसी फ़्लाइट लैंडिंग को लेकर एक नई अपडेट दी गई है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अब अगर आप अपनी एक फ़्लाइट बुक करोगे तो वहाँ पर अब एक नया रूल्स लागू किया गया है। हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे और रिलेटेड जानकारी भी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आगे हम आपको फ्लाइट के इमरजेंसी लैंडिंग के बारे में अपडेट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि सऊदी में अभी जो भी लोग गिरफ्तार किए गए हैं उन पर जुर्माना लगाने को लेकर अपडेट किया गया है और कहा गया है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कि दो सौ अट्ठासी नागरिक और निवासियों को हज का उल्लंघन करने की वजह से गिरफ्तार किया गया है और इन पर दस हज़ार सऊदी रियाल का जुर्माना लगाया गया है, मतलब दो लाख दस हज़ार छः सौ तैंतीस रुपये का जुर्माना लगाया गया है। और आगे कहा गया है कि बिना परमिट के सऊदी के मक्का में लोग अभी एंट्री कर रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पर जो सुरक्षा व्यवस्था है उसको कड़ा कर दिया गया है। मतलब मक्का के ग्रेट मस्जिद के चारों तरफ सुरक्षा घेरा बना दिया गया है ताकि अभी उनसठ हजार से अधिक जो वाहन है और एक लाख से अधिक जो लोग हैं वो अभी एंट्री ना कर पाए, मतलब फिलहाल इनको रोक दिया गया है। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है। सबसे पहले मैं आपको बता दें कि अगर कोई भी आपका मक्का मदीना में हज उमरा करने के लिए गया है तो वहां पर मदीना से मक्का को टोटल पैंतालीस हजार लोगों को भेज दिया गया है बस से, और बस की टोटल संख्या एक हज़ार एक सौ अट्ठावन थी। और अभी सभी लोगों को आश्वासन दिलाया गया है कि जो भी सेवा है आपके लिए वो पूरी तरह से मौजूद है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मतलब यह है कि एक दिन के अंदर मक्का में स्थानांतरित होने की संख्या पहली बार सबसे बड़ी देखी गई है और यहाँ पर पूरी सुविधा के साथ आपको भेजा गया है और रखा भी जाएगा। दोस्तों, अगली अपडेट फ्लाइट को लेकर है जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों तक शेयर करिए, क्योंकि यह एक पहली अपडेट खुशखबरी है। मतलब जो फ्लाईनेस है वो अब अमेजोन के साथ एक हस्ताक्षर कर चुकी है, जिसके माध्यम से अब आपको ये फ़ायदा होगा कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ऑनलाइन तरीके से आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से अपना एक टिकट खरीद सकते हो और आसानी से अपना सफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पर फ़ायदा क्या है कि अब आप किस्तों पर फ्लाइट टिकट खरीद सकते हो। दोस्तों, इस अपडेट के अनुसार ये भी कहा गया है कि इस समझौते में जो अपडेट किया गया है उसमें मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका में एक भुगतान सिस्टम चालू किया जाएगा, जिसके माध्यम से काफ़ी लोग अपना अब बिजनेस कर पाएंगे और कम लागत पर अपना सफ़र कर पाएंगे, क्योंकि किस्त पर यह सारा काम अब आसानी से होगा। दोस्तों, अगली अपडेट इमरजेंसी फ्लाइट लैंडिंग को लेकर है। सबसे पहले मैं आपको बता दें कि नई दिल्ली से दुबई जा रही इंडियन एयरलाइंस से स्पाइस जेट को अभी कराची हवाई अड्डे पर आपातकालीन लैंडिंग की गई है। इसका जो नाम है एयरलाइंस का बोइंग सात सौ सैंतीस, तकनीकी खराबी बताई जा रही है। यहां पर कप्तान ने कंट्रोल टावर से संपर्क करके एमरजेंसी लैंडिंग कराई और यहां पर यह कहा गया है कि भारतीय विमान ने सुबह साढ़े नौ बजे जिन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आपातकालीन लैंडिंग कराई है। दोस्तों, इस फ्लाइट के अंदर टोटल डेढ़ सौ आदमी सवार थे। भारतीय मीडिया के अनुसार कहा गया है कि पिछले पंद्रह दिन में स्पाइस जेट की ये तीसरी इमरजेंसी लैंडिंग है। मतलब उन्नीस जून को पटना में इमरजेंसी लैंडिंग हुई थी, जहां पर इंजन में आग लग गई थी। इसमें एक सौ पचासी यात्री सवार थे। स्पाइस जेट की उड़ान एस जी उनतीस बासठ शनिवार सुबह जबलपुर जा रही थी, जब विमान में केबिन में धुआं के कारण दिल्ली हवाई अड्डे पर उतार लिया गया था।